दोस्तों, आईपीएल 2024 के उनहत्तरवें मुकाबले में जहां हैदराबाद की टीम पंजाब के खिलाफ पूरी तरह से पिछड़ चुकी थी, लेकिन अभिषेक शर्मा और हेनरी क्लासेन की खतरनाक बल्लेबाजी के चलते हैदराबाद की टीम ने पंजाब को मात दे दी। नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हैदराबाद और पंजाब के बीच के मैच का रोमांचक का पूरा हाईलाइट्स। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आपको क्या लगता है इस बार कौन सी टीम आईपीएल का खिताब जीतेगी? आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं और हमारे इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। दोस्तों, आईपीएल 2024 का उनहत्तरवां मुकाबला आज हैदराबाद और पंजाब के बीच शुरू हुआ, जहां पर पंजाब की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला ले लिया। बल्लेबाजी करने को आए प्रभसिमरन के साथ अथर्व तायडे। दोस्तों, दोनों ने आते ही हैदराबाद की गेंदबाजी के पहले ही ओवर से हमला बोल दिया और ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर डाली और पावर प्ले में 70 रन का स्कोर खड़ा कर दिया, वो भी बिना कोई विकेट गंवाए। लेकिन उसके बाद दोस्तों दोनों ने मैदान पे चौके छक्कों का सिलसिला जारी रखा और देखते ही देखते साझेदारी शतक के करीब पहुंच गई। लेकिन अथर्व तायडे सैंतालीस रन बनाकर आउट हो गए और सत्तानवे रन के स्कोर पर पंजाब को पहला झटका लग गया। उसके बाद प्रभसिमरन का साथ देने आए रिली रूसो। दोस्तों, रिली रूसो ने आते ही चौके छक्के लगाने शुरू कर दिए और दोनों ने मिलकर 50 रन की साझेदारी कर डाली। लेकिन इकहत्तर रन बनाकर आउट हो गए प्रभसिमरन। तो वहीं दूसरी ओर से रिली रूसो भी अपने अर्धशतक से चूक गए और उनचास रन बनाकर आउट हो गए। उसके बाद आखिरी में जितेश शर्मा ने 15 गेंदों में 32 रन की नाबाद विस्फोटक पारी खेल के पंजाब के स्कोर को 200 के पार पहुंचा दिया और पंजाब की टीम ने 20 ओवर में 214 रन का बड़ा लक्ष्य खड़ा कर दिया। उसके बाद दोस्तों हैदराबाद की टीम इस लक्ष्य का पीछा करने के लिए मैदान पर आती है तो पहली गेंद पर अर्शदीप सिंह ट्रेविस हेड को क्लीन बोल्ड कर देते हैं। उसके बाद अभिषेक शर्मा और राहुल त्रिपाठी ने पारी को संभाला और दोनों ने चौके छक्कों की बरसात कर डाली और देखते देखते 70 रन की साझेदारी कर डाली। लेकिन उसके बाद दोस्तों राहुल त्रिपाठी 33 रन बनाकर आउट हो गए तो वहीं दूसरी ओर से अभिषेक शर्मा ने अपना अर्धशतक पूरा कर लिया और नीतीश कुमार रेड्डी के साथ 50 रन की साझेदारी कर डाली। लेकिन छियासठ रन के स्कोर पर अभिषेक शर्मा भी आउट हो गए। उसके बाद दोस्तों नीतीश कुमार रेड्डी और हेनरी क्लासेन ने पारी को संभाला, लेकिन नीतीश कुमार रेड्डी भी सैंतीस रन बनाकर आउट हो गए। लेकिन दूसरी ओर से दोस्तों हेनरी क्लासेन बड़े शॉट खेलते रहे और मैच को हैदराबाद की झोली में डाल दिया। लेकिन 19वें ओवर में सैंतालीस रन बनाकर हेनरी क्लासेन भी आउट हो गए और आखिरी में हैदराबाद की टीम ने इस मुकाबले को जीत लिया और दो पॉइंट अपने नाम कर लिए।